अस्सलाम वालेकुम। आज हम एक्सरसाइज 1.2 का पार्ट बी पढ़ेंगे सेवन्थ मैथ का, जिसमें कह रहा है कि find the intersection of the following. और अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं कर, नहीं किया तो काइंडली सब्सक्राइब कर दें, ताकि जो अपकमिंग नोटिफिकेशंस हैं मैथ या मैथ एक्सरसाइजेस के ऊपर वो आपको मिलती रहें। ठीक है, अब ये कह रहा है कि find the intersection of the following. अब पहली बात यह कि ये इंटरसेक्ट है, इसका मतलब क्या है, पहले हम ये समझना चाहिए। ठीक है, इंटरसेक्ट मतलब अगर दो sets में जो कॉमन एलिमेंट्स हैं हमको उनको लेना है, इसको हम इंटरसेक्ट कहते हैं। जैसे कि अगर हम ए और बी का इंटरसेक्ट करें, एक्सरसाइज 1.1 हम पढ़ रहे हैं, ठीक है, A union A intersect intersection B, तो जो कॉमन एलिमेंट्स हैं ना, ठीक है, पहले में वन है, दूसरे में वन नहीं है, पहले में टू है, दूसरे में टू नहीं है, पहले में थ्री है, दूसरे में थ्री है, तो ये क्या होगा, इसका जवाब थ्री आ जाएगा। ठीक हो गया। अब जो हमारा सेकंड क्वेश्चन है, इसमें भी हमने कॉमन ही लेना है। D intersection E is equal to two इसमें भी है, इसमें भी है, सेम एलिमेंट्स हैं। फोर इसमें भी है, इसमें भी है, सेम एलिमेंट्स हैं। सिक्स इसमें भी है, इसमें भी है, सेम हो गए। एट इसमें भी है, इसमें भी है। टेन उसमें है पर इसमें नहीं, तो ये इसका आंसर हो जाएगा। ठीक हो गया। अब जो हमारा थर्ड क्वेश्चन है उसमें है ए बी सी डी, दूसरे में है ए ई आई ओ यू। ठीक है, अब हम पी इंटरसेक्ट क्यू करेंगे। पहले में ए है, दूसरे में भी ए है, तो ए लिखेंगे। अब जो बकाया एलिमेंट्स हैं इसमें और इसमें तीनों डिफरेंट है, तो बस यही इसका आंसर हो जाएगा। ठीक हो गया। अब जो हमारा सेकंड क्वेश्चन है वो है set of integers B, set of positive integers. ये बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, वो हम पढ़ लेते हैं, देख लेते हैं कि कैसा, कैसे ये होता है। जब हम इसका आंसर निकालेंगे ए इंटरसेक्ट बी, तो जवाब कुछ यूँ आएगा, one two three dot dot dot. ठीक है, ये हमारा क्या हो, क्या हो गया, आंसर हो गया। अब जो पांचवा क्वेश्चन है उसमें कह रहा है कि if A A B C D, if B D F, if C, if J F G H, then find A intersection B intersection C and A intersection B intersection C. अब जो पहले ब्रैकेट में है, पहले हम उसको सोल्व करेंगे। अब हम क्या करेंगे, ए intersection बी निकालेंगे, फिर जो जवाब आएगा उसको इंटरसेक्ट करेंगे सी से। पहले हम लिख लेते हैं, लिख लेते हैं।
क्या करना है, ए इंटरसेक्ट बी लेना है। ए के आप मेंबर ले लें, A B C D member हो गए। अब उस, उसको इंटरसेक्ट करें बी के मेंबर से। बी के कौन से मेंबर हैं, डी ई एफ। ठीक है, अगर हम इनको इंटरसेक्ट करें तो हमारा जवाब आता है A intersect B. Common elements ले लें, कॉमन एलिमेंट इसमें क्या है, कोई भी नहीं आ रहा। तो हम क्या करेंगे कि इसका आंसर जो आ जाएगा ना वो नल सेट आ जाएगा, क्योंकि कोई भी एलिमेंट इंटरसेक्ट नहीं हो रहा, मैच नहीं हो रहा। ठीक है, अब जो नल सेट जवाब आए A union B, A intersect B का, हम उसको इंटरसेक्ट करेंगे सी से। ठीक है, A intersect B intersect C. पहले आप ए इंटरसेक्ट बी का जवाब लिख लें नल सेट, उसको इंटरसेक्ट करें सी से। सी के एलिमेंट्स लिख लें कौन से हैं, F G H, F G H. अब कॉमन ले लें, कॉमन कोई भी नहीं आ रहा, तो इसका जवाब आ जाएगा ना A intersect B intersect C का जो जवाब आएगा वो नल सेट आएगा। ठीक हो गया, हमने क्या किया, इसका जो आंसर है वो फाइंड कर दिया। अब हम क्या करेंगे, जो ब्रैकेट वाला बी इंटरसेक्ट सी है इसको हम सॉल्व करेंगे, जो जवाब आएगा उसको इंटरसेक्ट करेंगे ऐसे, ऐसे ही निकलता है इंटरसेक्ट। ठीक है, अब हम बी इंटरसेक्ट सी करेंगे। बी के मेंबर कौन से हैं, डी ई एफ, उसको इंटरसेक्ट कर दें सी के मेंबर से। सी के मेंबर कौन से हैं, एफ जी एच। ठीक हो गया, अब इनको आपस में इंटरसेक्ट करें, बी इंटरसेक्ट सी जो जवाब आया वो आया, कॉमन ले लें, एफ इसमें है इसमें भी है, मीन्स एफ ही मैच होता है तो एफ हम लिखेंगे। ठीक है, अब इसको हम इंटरसेक्ट करेंगे ए से, क्या करेंगे, इंटरसेक्ट करेंगे ए से, A intersect B intersect C. पहले ए इंटरसेक्ट के एलिमेंट्स लिख लें, ए के एलिमेंट्स कौन से हैं, ए बी सी डी। ठीक है, उसके बाद बी इंटरसेक्ट सी उसका जवाब लिख लें एफ, जो आंसर आया वो इस बार भी नल सेट आया, ए इंटरसेक्ट, क्योंकि मैच नहीं होता ना। आप इसको अब अगर मैच करें ए बी सी डी और एफ के साथ, ये मैच नहीं हो रहा, इंटरसेक्ट नहीं हो रहा। तो A intersect B, A intersect B intersect C का जो जवाब आ जाएगा वो नल सेट आ जाएगा। मीन्स दोनों का दोनों का जो जवाब आएगा ना वो नल सेट आएगा। इसका जवाब भी नल सेट आया, इसका जवाब भी नल सेट ही आया। ठीक है, अब जो लास्ट क्वेश्चन है हम उसको सॉल्व कर देते हैं। हमारा लास्ट क्वेश्चन ये है कि इफ डी टू थ्री, ठीक है, ई के मेंबर्स हैं फोर फाइव और एफ का मेंबर कोई भी नहीं। ये कह रहा है कि फाइंड करें डी इंटरसेक्ट ई और उसको इंटरसेक्ट करें एफ से, फिर D intersect E intersect F को इंटरसेक्ट करें डी से। ठीक है, अब हम पहले क्या करेंगे, डी इंटरसेक्ट ई करेंगे। डी इंटरसेक्ट ई कर लें। सिंपली आप क्या करेंगे, डी के मेंबर्स लिख लेंगे, उसको क्या करेंगे, इंटरसेक्ट करेंगे ई से, ई के मेंबर लिख लें फोर फाइव। अगर आप इन दोनों को इंटरसेक्ट करेंगे तो जवाब जो आ, आ जाएगा ना वो नल सेट आ जाएगा, जवाब आ जाएगा नल सेट। ठीक है, अब अगर अब जो नल सेट जवाब आया है इसको हम इंटरसेक्ट करेंगे एफ से। ठीक है, डी इंटरसेक्ट ई को इंटरसेक्ट करें एफ से, इसका जो जवाब आया था हम पहले वो लिख लेते हैं नल सेट, और एफ के जो मेंबर्स हैं वो भी नल सेट। अब इसका जवाब क्या आ गया हमारे पास, नल सेट ही आ गया। D intersect E intersect F का जो जवाब आया ना वो क्या आया, नल सेट आया। ठीक हो गया। अब हमने इसका जवाब निकाल लिया, इसका जो जवाब आया वो नल सेट आया। अब हम इसका जवाब निकाल लेते हैं। ठीक हो गया। चलें पहले हम ई को इंटरसेक्ट करेंगे एफ से, E intersect F. Simply E के मेंबर्स लिख लें फोर फाइव, एफ के मेंबर्स लिख लें, इंटरसेक्ट की यह निशानी ज़रूर देनी है। एफ के मेंबर्स कौन से हैं? Null set. अगर आप ई इंटरसेक्ट एफ करेंगे तो जवाब आएगा हमारा नल सेट, क्योंकि कोई भी जो आंसर है ना वो मैच नहीं हो रहा, इंटरसेक्ट नहीं हो रहा। अब हम क्या करेंगे, जो ई इंटरसेक्ट एफ है उसका जो जवाब है ना उसको इंटरसेक्ट करेंगे डी इंटरसेक्ट के साथ, ठीक है। D intersect E intersect F. पहले आप डी इंटरसेक्ट के मेंबर्स लिख लें, डी के मेंबर्स लिख लें पहले टू, फिर जो ई इंटरसेक्ट एफ हमने किया था उसका आप जवाब लिख लें, इंटरसेक्ट नल सेट। अब हमारा जो जवाब आएगा ना, इस इन दोनों को अगर हम इंटरसेक्ट करेंगे तो कोई भी कॉमन एलिमेंट नहीं है। ये नल सेट है, इसमें टू थ्री है, तो कोई भी कॉमन नहीं हुआ। तो हम क्या करेंगे, सिंपली लिख देंगे D intersect E intersect F equal to null set. इसका भी नल सेट जवाब आया, इसका भी नल सेट जवाब आया। ये दोनों हमारे आंसर्स हो गए इन दोनों के, ठीक है। आज हमने एक्सरसाइज 1.2 का पार्ट बी पढ़ा कंप्लीटली, ठीक हो गया। इंशाल्लाह अगले वीडियो में पार्ट सी भी डिस्कस करेंगे। टिल then take care, खुदा हाफिज़।